नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बिरयानी बनाएँगे। उसके लिए हमने सारे खारे मसाले को रोस्ट करके लिया है। इसका एक अच्छा सा पाउडर बना लेंगे। मिक्सी जार में दे के पाउडर बना लें इसको। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट रेडी कर लेंगे। कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई गरम करके उसमें प्याज डालेंगे। प्याज को एक अच्छा रेड क्रिस्पी में फ्राई कर लेंगे। उसी में आलू भी फ्राई कर लेंगे। चिकन को अब मैरिनेट करने के लिए रखा है। उसमें हमने हरी मिर्च दी है, दही दिया है, नमक दिया है। मैरिनेट करने से चिकन अच्छा बनता है। हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, जीरा पाउडर डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, सरसों तेल डालेंगे, रोस्ट किया हुआ मसाला डालेंगे, बिरयानी मसाला डालेंगे, मीठा इत्र डालेंगे, kevra Jal डालेंगे, नींबू का रस डालेंगे, पुदीना और धनिया डालेंगे, प्याज डालेंगे जो फ्राई किया हुआ है, घी डालेंगे, खरा गरम मसाला डालेंगे। ये सबको अच्छी तरह से चिकन के साथ मिक्स कर देंगे। इसको पंद्रह मिनट के लिए ढक के रख देंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम कढ़ाई गरम करेंगे, तेल डालेंगे, घी डालेंगे, खरा गरम मसाला डालेंगे, tejpatta डालेंगे। अब चिकन को डाल के इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद उसमें आलू डालेंगे, इसको भी फ्राई करेंगे। अगर नीचे से लगने लगे मसाला तो थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर लेंगे। इसको ढक के हम पकाएंगे। एक बड़ा सा हांडी लेंगे, इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, घी डालेंगे, ये सबको अच्छी तरह से मिक्स करके पूरे हांडी में फैला लेंगे। ये चावल डाला है, चावल 80% कुक किया हुआ है, चावल को पूरा नहीं पकाएं। इसके पे चिकन डालेंगे, चिकन को अच्छी तरह से फैला लेंगे। चावल का सेकेंड लेयर डालेंगे, इसको भी अच्छी तरह से फैला लेंगे। गरम मसाला डालेंगे, बिरयानी मसाला डालेंगे, प्याज डालेंगे, पुदीना और धनिया पत्ता डालेंगे, मावा डालेंगे। ये दूध है, इसमें खाने वाला कलर है, kevra Jal है और मीठा इत्र है, इसको डालेंगे। घी डालेंगे। घी को फैला लें चारों तरफ से। अब आटे की लोई लेंगे, इस तरह से आटे को फैला लेंगे हांडी के ऊपर में। इसका ढक्कन लगा के इसको अच्छे से प्रेस करके दबा के डालेंगे ताकि इसके बाहर कोई गैस पास ना हो पाए। इसको दम पे रखेंगे 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। हमारा बिरयानी रेडी है, खाने में बहुत टेस्टी है। हमारा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।